तुर्की के लिए भारत सबसे बड़े मददगार के तौर पर सामने आया है। तुर्की ने कश्मीर से लेकर कई मुद्दों पर पाकिस्तान के इशारे पर भारत के खलाफ बयान दिये है। असली पित्रत दिखा दिये। दावा किया जा रहा है कि तुर्की की मदद के लिए जा रहे भारती विवानों को पाकिस्तान में अपने एयर स्पेस में एंट्री देने से मना कर दिया है। हाला कि अभी तक भारत या पाकिस्तान की ओर से इस बारे में कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। वही इस माबले में जब भारत में तुर्की के राज़ दूर्स से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि इस बारे में उन्हें कुछ खास जानकारी नहीं। रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि भारती वाई उसेना के C-17 ग्लोब मास्टर विमान को दूसरा रास्ता चुनना पड़ा क्योंकि पाकिस्तान ने अपने एर स्पेस के इस्तमाल की इजाज़त देने से मना कर दिया। वह दूसरी ओर तुर्की को अपना दोस्त कहने वाले पाकिस्तान के प्रधान मंतरी गोकम प्रभावे तुर्की का दौरा करने वाले थे। रुबेला वाइरस पाया गया है जबकि बाद में उसी गेहूं को मिस्र ने खरीद लिया कहा जा रहा था कि तुर्की ने राजनितिक पैसले के तहट गेहूं को लोटा दिया है हाला कि तुर्की के कई भारत विरोधी कदमों की ताउजूद भी भारत ने तुर्की के साथ अपने व्यापारिक रिष्टे बनाए रखे हैं साल 2017-18 की बात करें तो इस बीच दोनों देशों के बीच 7.2 बिलियन डॉलर का दिर्फरक्श व्यापार हुआ था इस दोरान तुर्की ने भारत से 5 बिलियन डॉलर तक का आयात किया वहीं दूसरी और उसने 2.2 बिलियन डॉलर का निर्यात किया आपको बताएं तो तुर्की में भुकम की वज़ा से अब तक 8000 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है और मौतों का याकड़ा अभी और बढ़ सकता है पहराल अमारी इस खबर को लेकर आपकी क्या राया है हमें कॉमेंट सेक्शन में के जरूर बताईए बाकी देश और दुम्या के अन्य बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं आज तक के ज़िए